हेलो दोस्तों, बहुत बहुत वेलकम करती हूँ फिर से एक बार। तो आज आपको बताने जा रही हूँ chocolate cake premix की ये रेसिपी, जो कि आप बना के रखिए और जब मन चाहे इसका केक बना के तैयार करिए। सारे इंग्रेडिएंट्स आपको बताऊंगी कितना हमें डालना है और ये भी बताऊंगी कि इस केक प्रीमिक्स को बना लेने के बाद हमें जब केक बनाना पड़ेगा तो किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू कर लेते हैं। एक कप मैंने मैदा लिया है, 125 ग्राम का ये कप है, तो इतना ही मैदा मैं इसमें ले रही हूँ। सेम कप से एक चौथाई कप मैं इसमें कोको पाउडर डाल रही हूँ। चॉकलेट केक हमें बनाना है तो कोको पाउडर मैंने इस्तेमाल किया है, विकफील्ड का मैंने इस्तेमाल किया है। इसका कोको पाउडर बहुत अच्छा होता है। और मैं तीन चौथाई सेम कप से पाउडर शुगर को इसमें ऐड कर रही हूँ। पाउडर शुगर को मैंने ऐड कर दिया है और इसमें तीन चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर को मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आप इस केक प्रीमिक्स से एग वाला और विदाउट एग वाला कोई भी केक बना सकते हैं। आधी छोटी चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है बेकिंग सोडा को। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच पाउडर मिल्क को। तो मिल्क पाउडर दो बड़े चम्मच डालने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा केक में। तो इन सब चीज़ों को मैंने इसमें डाल दिया है और चलिए इसका ढक्कन लगा दें और इसे अच्छे से मिक्स कर दें। तो मिक्सर ग्राइंडर का इस्तेमाल करें, अच्छे से मिक्स कर दें इसे। और ये देखिए मिक्स हो गया है, बस इसे अब हमें छानना है। तो चलिए इसे छान लेते हैं। छान लेने से इसमें एयर आ जाएगी और बहुत ही फ्लफ़ी और सॉफ्ट हमारा केक बन के तैयार होगा। तो एक या दो बार आप इसे छान सकते हैं। तो ये देखिए इसे मैं एक बार छान रही हूँ। बनाने के टाइम पे जब आप केक बनाने जाएं, अगर आप कुछ दिन के बाद बनाना चाहते हैं इस प्रीमिक्स से, तो उस बार उस समय भी एक बार आप उसे इस तरह से छान लें। बहुत ही स्मूथ बन गया है, ये देखिए। इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप रख सकते हैं। जब आप केक बनाना चाहें तो पाँच से छः बड़े चम्मच मेल्टेड बटर या तेल इसमें डालें और रूम टेम्परेचर पर दूध ले लें और इससे इसका रनिंग कंसिस्टेंसी का बैटर बना लें। अगर आप विदाउट एग बना रहे हैं तो जब आपका बैटर बन जाए तो उसके बाद एक छोटी चम्मच विनेगर डाल दीजिएगा, अच्छे से मिक्स करके बेक करने के लिए डाल दीजिएगा। और अगर आप अंडे वाला बना रहे हैं तो विनेगर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अंडे की मदद से केक फूला फूला बनेगा। पर विदाउट एग अगर हम बनाएंगे तो विनेगर डालना पड़ेगा ताकि हमारा केक फूला फूला बने। तो इसे आप क्या करें, किसी एयर टाइट कंटेनर में डाल करके रख दें और जब आपको केक बनाना है इसे खोलें और इससे केक बना लें। दूध से इसका बैटर तैयार कर लें, तेल इसमें थोड़ा मिला दें जितना मैंने बताया है, पाँच से छः बड़े चम्मच, या मेल्टेड बटर मिला दें।
और विनेगर डाल दें अगर विदाउट एग बना रहे हैं। और इस तरह से आप केक बना लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये रही chocolate cake premix की रेसिपी। इसे आप आराम से कुछ दिन ऐसे ही एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं और जब मन चाहे केक बना सकते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। तो मिलेंगे हम लोग ऐसी ही इन्फॉर्मेशन से जुड़ी हुई वीडियो के साथ और नई नई रेसिपीज़ के साथ। Thank you.